ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल। अनुराधा नामक नक्षत रहेगा व्रश्चिक राशी में चंद्रमा बिद्यमान रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पूरुदिशा में रहेंगे इसलिए पूरुदिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा यदि किसी कारण वस पूरुदिशा की यात आपको नहीं करना चाहिए। मान सम्मान पत्परतिष्ठा का उत्तम योग बनने वाला है। करिक्षितर में उन्नती होगी, प्रगती होगी और जो कामिंग के द्वारा पिछले दिनों किये गए हैं, उसमें भी इनको अच्छा फाइड़ा हो सकता है। तो अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फल बताने जा रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी की, आज का दिन अधिक तम समय आप अपने व्यक्तित्त को निखारने में व्यतीत करेंगे। अब हम बात करते हैं व्रशबरासी की, अगर कहीं पूंजी निवेश या फिर नया काम करने का विचार कर रहे हैं तो आप योजना बद्ध तरीके से उसको संपन न करेंगे तो बहुत ही फाइदेमन साबित होगा। योगी परिक्षा में उचित परिणाम हासिल होगे। और उपाई के रूप में भगवान शंकर जी के मंदिर में सफेद रंग का फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भगिशाली अंक तीन होगा, भगिशाली रंग आपका औरेंज होगा। अब हम बात करते हैं मितुन राशी की। धर्म और अध्यात्म के प्रती विश्वास आपके अंदर शांती और सकारत्मक उर्जा का संचार करेगा। जीवन के प्रतियक पहलू पर सकारत्मक दरश्टिकोन रखना आपको बहतरीन उपलब्दी हासिल करवाएगा। नया वाहन, नई भूमी, नया काम या कोई भी ऐसा कार्य आपको मिलने वाला है जो बहुत दिनों से प्रतिक्षारत था यानि जिसकी आप प्रतिक्षा कर रहे थे। उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक इलाईची खाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा। अब हम बात करते हैं करकराशी की। घर में परिवर्तन की योजना बनेगी या फिर घर बदलने का विचार भी आप कर सकते हैं। सकरात्मक विचार उसे आप भरपूर रहेंगे। अगर प्रापर आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा। अब हम बात करते हैं सिंग रासी की। पिछले कुछ समय चे चली आ रही और्थिक समस्याओं का निवारन होगा। काफी समय से रुका हुआ पैसा भी आपको वापस मिल जाएगा। घर का माहुल पाजटिव रहेगा, अपनी पढ़ाई के प्रती बच्चों की पूर्ण एकागरता रहेगी, दूसरों की समस्या में न उल्चे तो ही बहतर रहेगा, पढ़ोसियों के साथ किसी बात को ले करके कहा सुनी या वहचारिक मदभेद उत्पन हो सकते हैं, किसी कर्मचारी की ला फलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक चार होगा, भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा, अब हम बात करते हैं कन्याराशी की, इस समय ग्रहों के स्थिती बहतरीन उपलब्धियां आपको प्राप्त करने का योग बना रहे हैं, अब अपने अंदर अद्भ परवाही न बरते, सभी कारियों को गंभीरता पुर्वक आपको करना चाहिए, उपाई के रूप में यदिया भगवान विश्नुजी के मंदिर में केला चड़ाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा, अब हम बात करते हैं तुला राशी की, कुछ लाबदायक संपर्क सूत्र इस्थापित होंगे, दूसरों की समस्याव वकारियों को सुलजाने में आपके महत्त पूर्ण भूमी का रहेगी, आपके लिए बहतर सम्मान जनक इस्तितियां बनेगी, घर में बच्चों की किलकारी संबर्दित, कोई शुब सूचना या अच्छा समाचार मिलने वाला है, संतान की उन्नति तथा प्रगती होगी, नय वाहन, नई जंबेडारी आपको मिलने वाली है, प्रापर्टी में भी आपको फाइडा हो सकता है, उपाई के रूप में मीठा दही शंकर भगवान के मंदिर में दान करना, आपके लिए शुफल दाई सावित होगा, आपका भाग्यशाली अंक साथ होगा, भाग्यशाली रंग आपका आसमानी होगा, अब हम बात करते हैं वर्ष्चिक रासी की, बहारी गती विधियों तथा मित्रों के साथ संपर्कों को और अधिक मजबूत करने के लिए दिन उत्तम है, भाग्यशाली आपके लिए लापदायक परिश्चितियों का निर्मान करेगा, घर की सुक्सुधाओं संबंदी, कारियों में आपका समय वितीत होगा, कुछ नकरत्मक प्रबत्ती के लोग आपको नुकसान पहुचाने का प्रयास कर सकते हैं, आपको मान सम्मान को भी बचा कर रखने की आउशक्ता होगी, और किसी व्यक्ती से यदि आप सोदेवाजी करते हैं, लेंदेन करते हैं, तो उसके बारे में चान बीन करना बहुत अवश्यक होगा, वरना आप नुकसान में आ सकते हैं, और उपाई के रूप में, घर से निकलते समय, गुड़ खाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक पांच होगा, भागिशाली रंग आपका नीला होगा, अब हम बात करते हैं धनुराशी की, आज रोज मर्रा की दिन चरिया से हट कर, कुछ रचनात्मक औ जो है आज साउधानी बरतना चाहिए, किसी भी काम में रिश्क न लेना चाहिए, और उपाई के रूप में, यदि आप पीले रंग की कोई भी वस्तू का डान किसी भी गरीब या जर्वतमन यक्ति को करेंगे, तो आपका डिन शुफल दाई साबित होगा, आपका पर शारीरी ग्रूप से स्वस्त भी महसूस करेंगे, कोई महत्वपूर्ण सूचना या समाचार मिलेगा, जिसे मन आपका प्रसंद रहेगा, कोई समय से आपने जो लक्ष निर्धारित किया हुआ है, आज उसे पूरे करने का उचित समय है, अपने गुस्से पर आपको नि कुम्पराशी की, आज आपको महत्वपूर्ण समाचार मिलने वाला है, कोई महत्वपूर्ण जिम्मेडारी भी आपको मिल सकती है, धनलाप के सांथ साथ नए घर की सुब सूचना भी आपको प्राप्त हो सकती है, पदोन्नती के सांथ साथ आपको कोई ऐसा काम भी मिलेग जिसका बहुत दिनों से आपको इंतिजार था, अर्थी की सितियां बहतर हो जाएगी, कलात्मक्रियाप कलापों में आपकी रुची रहेगी, अपने मन के मुटाबिक कारी करने से आपको सुकून और प्रसनता प्राप्त होगी, दूसरों पर विश्वास करने की बजाए, अगवान गनेश जी के मंदिर में यदि आप बादाम चड़ाएंगे तो आपका दिन शुक्फलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक दो होगा, भागिशाली रंग आपका बादामी होगा, अब हम बात करते हैं मीन राशी की, आपकी हिम्मत और साहस आज बहुत अधिक रहेगी और उसी के बल बूते पर आप बहतरिन परिणाम भी हासिल करेंगे, दो परबार इस्तितियों में सुधार होगा, धनलाब होगा, परिवार में खुशियाओ का आगमन होगा, शुब और मैंगली करिक्रम की योजना भी बनेगी, और उपाई के रूप में घ भागशाली अंक और भागशाली रंग हमने आपको बताए हैं, हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्रा झाल